Hello Guys, मैं हूं pokesensei और आज के video में मैं बात करने वाला हूं Dawn के comeback के बारे में। तो जो भी लोग Pokemon Journey देख रहे होंगे उनको पता होगा कि Pokemon Journey में काफी पुराने पुराने जो कैरेक्टर्स है वो वापस आ रहे हैं, और जो आने वाले एपिसोड में कैरेक्टर वापस आने वाला है हमारे जर्नी में जो हमने पहले देखे थे उन कैरेक्टर्स में से, वो है Dawn. तो आज का video इसी चीज के बारे में होने वाला है। काफी शॉर्ट video होने वाला है क्योंकि अभी तक हमें पता नहीं कि क्या होने वाला है एपिसोड में। बस मैंने सोचा कि इस टॉपिक के बारे में डिस्कस कर लूँ थोड़ा, तो इसलिए मैं ये video बना रहा हूँ। तो बस बिना किसी और बातचीत के साथ चलिए इस video की शुरुआत करते हैं। तो Pokemon Journey को लेकर एक बहुत ही बड़ी लीक निकल के आ रही है, जिसमें हमें ऐसा मालूम पड़ता है कि हमें आने वाले एपिसोड में Dawn देखने को मिलने वाली है। हमें फाइनली Dawn और पिपलप देखने को मिलने वाले। लास्ट टाइम उन्होंने Dawn और पिपलप को पोकेमॉन ब्लैक एंड व्हाइट में देखा था, उसके बाद सीधा अभी हम देख रहे हैं उसको Pokemon Journey में। इससे शायद serena और ग्रेनिंजा के आने के भी चांसेस बढ़ जाएंगे। उसके ऊपर मैं एक टोटली डेडिकेटेड video बनाऊंगा आगे फ्यूचर में, बट फिलहाल हम लोग Dawn और पिपलप के बारे में बात करते हैं। तो हमें बहुत टाइम के बाद देखने को मिल रहा है Dawn और पिपलप, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग एपिसोड रहने वाला है ये। और इसमें सिर्फ हमें Dawn और पिपलप नहीं देखने को मिलने वाले, इसमें हमें दो लेजेंडरी पोकेमॉन भी देखने को मिलने वाले हैं, Darkrai और क्रिसेलिया। I hope, मैं उम्मीद करता हूँ कि गो इनमें से किसी को भी ना पकड़े, क्योंकि अगर गो पकड़ेगा तो फिर जिस अमाउंट का हेट गो को अभी तक मिल रहा था वो उसका डबल या ट्रिपल हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि गो किसी को पकड़े ना, अगर उसको उसकी जान प्यारी है तो। ये सब जो है ये एपिसोड 73 या 74 में होने वाला है। मुझे कोई परफेक्ट आइडिया नहीं कि कौन से एपिसोड में होने वाला है, बट बहुत ही मजा आएगा ये एपिसोड देखने में, because मुझे ऐश और Dawn का जो कह सकते हैं कि मतलब रिलेशनशिप है वो बहुत अच्छा लगता है, कि मतलब वो दोनों एकदम बेस्ट फ्रेंड जैसे रहते हैं, एक दूसरे से फाइट करते हैं, तो क्या पता हमें शायद वो फाइट भी देखने को मिले नेक्स्ट एपिसोड में। तो बहुत ही एंटरटेनिंग एपिसोड रहने वाला है ये। आप लोग अगर Pokemon Journey देख रहे हो तो मुझे बताना कि आप, आप कितने एक्साइटेड हो इस एपिसोड के लिए। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ, तो आप लोग मुझे बताना कमेंट करके। और हाँ, इसके बाद एक टू के स्पेशल video आएगी जो शायद चैनल में आप लोगों को कल देखने को मिलेगी, तो वो भी एक शॉर्ट video रहेगी। तो बस एपिसोड को लेकर तो इतनी अपडेट है, अगर मुझे कुछ और मालूम पड़ता है तो मैं आप लोग को बता दूंगा। तो बस इसी के साथ इस video को एंड करते हैं। अगर आप लोग को ये video pasand aaya तो इस video को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता रहूंगा आप लोग से ऐसी पोकेमॉन कंटेंट्स के साथ, तो तब तक के लिए Goodbye.